जादुगरू की इन्ट रेलिटी को देखकर आप हैरान होने वाले हो केसे इतनी कम समय में एक आदमी से औरत बन जाती है और केसे हमें बेवुकूब बनाती है आज आप जानोगे और समंदर में ऐसे स्क्वेर लेहर क्यों बनती है इसका क्या कारण है ऐसा ही टॉप 17 इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स आपके लिए लेकर आए है और आभी तोक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक का बटन जरूर से दावा लेना फैक्टर नॉमर 17 उत्तर कुरिया के तनासा किम जोंग उन जब विदेश यातरा पर जाते हैं तो अपनी सुरक्षा को लेकर इस तरह सतर्क है कि वो अपने साथ हमेशा नीजी टोयलेट लेकर चलते हैं क्यूंकि वो नहीं चाहते है कि कोई भी उनका मलमुत्र का नमुना एकटा करके स्वस्त के बारे में कोई भी जानकारे इकटा कर सके इसी बात को ध्यान में रखते हुए किम जोंग उन अपने साथ हमेशा इस पॉल्डी वर्ट टोयलेट को लेकर चलते हैं कस्मीर में पोस्टेट CRPF कमांडो चेतन सार को लस्ट इयर ट्रेरिस एटेक में नो गोली लगी थी एक गोली उनके दिमाग की राइट आख में और बाकी हाथ में पेर में और पेट में लगी थी इसके बाद वो चाहते तो रिटारेट ले सकते थे लेकिन उनका देश के लिए जो प्यार था उसके लिए ये एक साल बाद ठीक होके अपने पोस्ट में वापस चला गया देश के इस जवान के बहादरी के लिए तो एक लाइक बनता है पर्ट नमर 15 इंडोनेशय की डानी जनजाती के परिवार में किसी सदेशो के मौत होने पर सोक जताने के लिए अपने उंगली का एक हिस्सा काटने का रिवाज है मिर्त परिवार के सदेशो को सरिधान जली देने और सोक मनाने का ये अजीब परंपरा इन जनजाती के महिला पुरूस दोनों के लिए है लेकिन आम तोर पर इसे महिलाओं को ओई निवाना पड़ता है क्या आपको पता है जब आप गहरी नींद में होते हो और गिरने का अनुवती होती है फिर आप अचानक से जाग जाते हो इसे हाइपनिक जर्क कहते है फ्रक्ट नुवर थाटीन क्या आपने कभी सोचा है भोजन करने के बाद आलस और नींद क्यों आती है वो इसलिए आती है क्योंकि हमारे सरीर में सीरो टोनिन नाम का एक किमिकल रिलीस होने लगता है जो कि इनसान के सरीर को रिलेक्स करने में मदद करता है और दूसरा कारण ये भी है कि हमारा बलड सर्कुलेशन दिमाग से हट कर पेट की और परवावित होने लगता है और इसी कारण भोजन करने के बाद आलस और नींद आती है प्रक्ट नुमर 12 क्या आपने कभी सोचा है किसी इनसान को डर की वज़ा से मौत केसी होती होगी दरसल किसी इनसान को डर की वज़ा से मौत इसलिए हो जाती है क्यूंकि डर की वज़ा से हमारी बलड से बहुत ज़्यादा मात्रा में एडरिनालिन रिलीस होता है ये केमिकेल उस डर पर निर्वर कता है कि आप कितना ज़्यादा डरे हुए हो उस हिसाब से ये रिलीस होता है जो ज़्यादा होने पर जहर बन जाता है और हाट पर दर्द का एहसास होता है ये चीन में खाया जनेवाला एक खास तरह का बोजन होता है जिसे पक्षियों के गोसले से तयार किया जाता है इसे पिछली 400 सालों से चीन में खाया जा रहा है ये दुरलब स्वादिस्ट और ज्यादा प्रोटीन होने की वज़ा से ये दुनिया के सबसे महेंगे डीस में से एक है जिसे 6000 डोलर परती किलो में बेचा जाता है पक्ट नमर 10 पायर होक्स ये एक एसा पक्षी होता है जो जंगलों में आग लगने का काम करता है इन्हें जंगलों में कहीं भी थोड़ी सी भी आग दिख जाये तो ये पक्षी सूखी लकडी की मदद से उस आग को फैला दे है और आग लगाने से छोटे छोटे जीव जंतू कीट पदंग अपने बीलों से बाहर निकलते हैं और ये पक्षी उनका सिकार करता है और और जब ये उन बीच को मल बना कर दूसरे दरवजे से निकालता है तो उसे साप करके कोपी लुग कोफी तयार किया जाता है जो वह वहां के लोग इसे बड़ी चाल से पीते हैं फैक्ट नमर एट अफरिका के गर्म इलाकों में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम सेमानी समन है इस पेड़ की खासियत यह है कि ये पेड़ दिन के समय में अपनी डालियों पर पानी भर लेता है और फिर यही पानी बरसा के रूप में जमेन पर गिराता है वहां के लोगों के लिए ये पानी एक मात्रस रोत होता है वहां के लोग इस पेड़ को वर्सा वाला पेड़ भी कहते हैं फैक्ट नमर सबन ये जो आप देख रहे हो रंग बिरंगा भुट्टा खासकर अमेरिका में पाया जाता है और इ जो की इसे इतिहास का सबसे बेरहम दया मानी जाती है ऐसा इसलिए क्यूंकि वही बच्चा बड़ा होकर हिटलर बना जिसने लगबग 60 लाग लोगों को मौत के गाट उतार दिया फैक्टर नमर पाइप बॉलिवूड अपने ज़्यादातर फिल्म में प्यार महबत को ही द रखी कर रहा है पैक्ट नमर 4 अगर आप किसी दिन समंदर के किसी बीच पर घुमने के लिए जाते हो और आपको समंदर के लेहर कुछ इस परकार चोकोर यानि स्क्वेर आकार का लेहर बनती हुई दिखाई दे तो तुरंत वहां से दूसरी जगा चले जाएं क्यूंकि ये संकेत होता है कि वहां कुछ ही समय बाद सुनामी आने वाली है क्या आपको इससे पहले ये फैक्ट मालूम था हमें कोमेंड में बताओ पैक्ट नमर्ट 3 क्या आपको पता है हमारे पिर्थीविप पर जनसेंग्या इतनी बढ़ चुकी है कि यदि आप एक इंसान से एक सेकेंड के लिए भी मिलते हो तो फिर भी सबसे मिलने के लिए 245 सल लग जाएंगे यानि लगवग तीन बार आपको जन्म लेना पड़ेग और एक हमारे देश में किसी को कोई फरखी नहीं पड़ता लोग पी कर कहीं भी लेट जाते हैं अब बात करते हैं एक एसी मेजिक ट्रिक की जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है बहुत लोग इसे रियल मेजिक समझते हैं इसमें ये जादूगर काले कपड़े पर लेट जाता है और सोने की एक्टिंग करता है फिर ये आदमी अपने आपको उस चादर पर कवर करता है और आचानक से वहां से एक लेट की बाहर निकलती है ये इतनी कम समय में होता है कि इसे कोई समझी नहीं पाता और अगर ये कोई हाथ की सपाई भी होती तो इतनी कम समय में कैसे की जा सकती है इसके बाद स्टेज पर एक स्मॉक फायर की जाती है और उसके बीच से हमें वो सक्स दिखाई देता है जो पहले बेड में लेटा था और इस बार उनका ड्रेस भी चेंज होता है आपने जरू सोचा होगा कि ये आखिर हुआ कैसे असल में इस मेज साइट में एक कमपार्टमेंट है जहां ये आसानी से खुल जाती है और आगे हम इस वीडियो में देखे तो एक आदमी सेतान का भेस बना कर जेजिस को डराता है ताकि उनका ध्यान बटका सके और उसी दोरान आप देखोगी कि बेट के कवट से कोई निकलता है और यही इ इस ट्रिक का सिक्रेट है आई होब कि आज के हमारे इस वीडियो से कुछ नया सिखने को मिला